दोस्तों ये तो आप जानते होंगे कि Amazon जंगल दुनिया का सबसे खतरनाक और बहुती बड़ा जंगल है और ये बहुती बड़े शेतर में फैला हुआ है Amazon नदी जंगल के माध्यम से होकर ही गुजरती है और Amazon Rainforest जानवरों और पौधों को संपूर्ण जीवन समर्थन करती है इस जंगल को Lungs of the Earth के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि दोस्तों वो जमीन पर Carbon Dioxide को अब्जर्व करता है और Oxygen प्रदान करता है और दोस्तों ये जंगल खतरनाक जैनवरों का भी जंगल है जी हां आपने बिल्कुल सही सना और आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको उन्हीं खतरनाक जैनवरों से रूबरू करवाने वाले हैं जिन में से कुछ दिखने में बहुत संदर भी हैं लेकिन उससे कहीं ज्यादा वो खतरनाक है दोस्तों सबसे पहले बात करेंगे बुलेट आंट की अपने जंगलों में घरों में कई बार अपने साथ ऐसा होते हुए जरूर देखा होगा कि हमारे हाथों या पैरों पर चीटियों का जूंड हमारे किसी काम के करण चड़ जाता है और अगर वो चीटी लाल है तो फिर हमें काट लेती है लेकिन ये बुलेट आंट बहुत ही खतरनाक दिखाई देती है और अगर ये काट ले तो इनसान को किसी गोली लगने जैसा दर्द महसूस होता है ये चीटी दुनिया के प्रांच सबसे दर्दनाक तकलीफ देने वाले जानवरों में शुमार है दोस्तों ये इल्स मचली जो के तालाब, दलदल और नदी किनारे किसी भी पानी के स्रोत के आसपास अमीजन के जंगलों में मिल सकती है और ये काम कुछ ऐसे करती है कि ये हम सभी से बहुत डरती है और ये हमें टच भी नहीं करती है साथ ही ये हमें कभी काटती भी नहीं है और तो और इसमें जहर भी नहीं होता दिखने में ये तो एक बहुती छोटा सा और रंगीला किस्म का दिखाई देता है पर इसकी खुबसूरती पर मत जाना दोस्तों क्योंकि इतना खतरनाख होता है ये कि अगर ये आपको टच भी कर देगा तो आपकी सीधे जान जा सकती है अब लोगों को बता दूँ कि ये अमीजन के जंगलों में पाय जाने वाले सिबसे खतरनाख जैनवरों में से एक हैं और ये जैनवर पहले अपने शिकार से लिपट जाता है फिर दम लगा कर उसकी हड़ियां तोड़ देता है और फिर सीधा वो उसको निगल जाता है पिरहना फेज दोस्तों ये अमीजन के जंगलों में पाये जाने वाला एक बहुती खतरनाख जीप पिरहना मचली है अगर आपने भी पिरहना मूवी देखी है तो आप इस मचली के बारे में तो जानते ही होंगे ये मचलियां साफ सुत्रे पानी में पाई जाने वाली बेहत खतरनाख और डरावनी मचलियां होती है और इनका जुंड केसी भी जानवर को आसानी से खा लेता है फिर चाहे वो कोई मगरमच हो या फिर कोई शेर ही क्यों न हो और ये अपने शेकार को पानी के अंदर भी ख खीच सकती है और फिर जो होता है वो बहुत ही दर्दनाक होता है और ये मचलियां अपने पैने और नुकीले दान्तों से उस जानवर या इनसान का पूरा मांस खा जाती है और अंत में जो बचता है वो सिर्फ कंकाल होता है तो दोस्तों इन जानवरों में से आपको कौन सा जानवर सबसे ज्यादा खतरनाक लगा हमें कॉमेंट सेक्शन में कॉमेंट करके जरूर बताएं और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगे तो इसे लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें ताकि आने वाली नई वीडियो की नोटिफिकेशन्स आपको मिले सबसे पहले तन्यवाद